Hello friends, welcome to Educational Hix. आज हम लोग देखेंगे question answers and filling the blanks और ट्रू एंड फॉल्स देखेंगे और हम चीज़ों को डिस्कस करेंगे what you have learned in this chapter. अगर आप लोगों ने फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट नहीं देखा है जिसमें एक्सप्लेनेशन हुआ है तो पहले आप जा करके उसको देखिए। और हाँ, इसको मत भूलिएगा कि जो सेकंड पार्ट में हमने सरप्राइज़ की बात करी है उसको आप ज़रूर देखिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिए। और चलिए अब हम देखते हैं कि हमने इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें पढ़ा। हमने light के बारे में कितनी सारी चीज़ें देखा, हमने कॉन्वेक्स एंड कॉन्केव मिरर के बारे में देखा, कॉन्वेक्स एंड कॉन्केव लेंसेज के बारे में देखा और हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की। अब हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं इन दिस सेशन और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और अगर अच्छा लगे तो लाइक भी करिए। चलिए हम देखते हैं कि हमने क्या लर्न किया इस चैप्टर में, what you have learn in this chapter. तो पहली बात हम देखते हैं कि पहले तो हमने स्टार्टिंग में ये बात कर दी थी कि light जो है, light travels along a straight line, light जो है वो सीधी लाइन में ट्रैवल करती है। अभी हमने वो एक, एक एक्टिविटी करा था ना हमने कि बूझो जो है वो एक जलती हुई कैंडल को देखता है, पहले तो एक बेंड पाइप से, पहले तो एक सीधी पाइप से देखता है, फिर बेंड पाइप से देखता है, तो बेंड पाइप से उसको नहीं दिखता है। तो इस एक्टिविटी से हमें क्या पता चलता है कि light जो है वो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है। और हम जल्दी जल्दी देखेंगे कि हमने क्या पढ़ा इस चैप्टर में। और हमने देखा है कि एनी पॉलिश्ड और shining surface act as a mirror. हमने ये भी देखा है कि कोई भी पॉलिश्ड और शाइनिंग सरफेस हो वो मिरर की तरह काम करता है। और हमने थर्ड पॉइंट क्या देखा कि an image which can be obtained on a screen is इस क्या कहते हैं उसको हम, उसको हम रियल इमेज कहते हैं। और जो स्क्रीन पे ऑब्टेन ना किया जा सके उसे हम क्या कहते हैं, उसे वर्चुअल कहते हैं। और हमने फोर्थ पॉइंट क्या देखा, हमने देखा an image which can not be obtained on a screen is called a virtual image. अभी मैंने बताया वही कि जो ना ऑब्टेन किया जाए और स्क्रीन पे उसे हम कहते हैं वर्चुअल इमेज। और हमने फोर फिफ्थ पॉइंट क्या देखा, the image formed by a plane mirror is erect. वो सीधा होता है कि नहीं प्लेन मिरर में हम जो देखते हैं। और क्या हमने देखा था, it is virtual and is of the same size as the object. जितना ऑब्जेक्ट होता है उसकी साइज भी उतनी ही दिखती है हमें प्लेन मिरर में। और the image is at the same distance behind the mirror as the object is in front of it. जितना वो सामने होता है मिरर के, जितनी सपोज टू सेंटीमीटर की दूरी पे है तो पीछे भी हमें टू सेंटीमीटर दिखेगा, ठीक है। तो इमेज और ऑब्जेक्ट के बीच में टोटल फोर सेंटीमीटर की दूरी हो गई। अभी हम इस पे बेस्ड क्वेश्चंस भी करेंगे। और हमने नेक्स्ट पॉइंट क्या देखा कि in an image formed by a mirror the left side of the object is seen on the right side in the image. हमने ये भी देखा था कि लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट ये दिखता है। और हमने ये भी बात किया था साथ ही साथ कि अगर वाटर इमेज में हम बात करें तो टॉप का बॉटम, बॉटम का टॉप हो जाता है, बट प्लेन मिरर में हमारा क्या होता है, प्लेन मिरर में हमारा दिखता है लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट हो जाता है। हमने एक्टिविटी भी किया करके देखा था कि अगर आप अपने राइट ईयर को पकड़ रहे हो तो आपको मिरर में लेफ्ट ईयर दिखेगा, ठीक है। और नेक्स्ट हमने क्या देखा, नेक्स्ट हमने देखा कि a concave mirror can form a real and inverted image. ये भी हमने देखा कि कॉन्केव मिरर जो है वो हमारा रियल और इन्वर्टेड इमेज फॉर्म करता है। When the object is placed very close to the mirror, the image formed is virtual, erect and magnified. ये देखा था कि नहीं हमने कॉन्केव मिरर में देखो मैग्नीफाइड हो जाता है चीज़ों को। देखो हमने माइक्रोस्कोप में कॉकरोच और ये सारी चीज़ें हम देख रहे थे ना, लैब की बात कर रही थी। और हमने नेक्स्ट क्या देखा कि देखो डॉक्टर भी यूज़ करते हैं हमारे कॉन्केव मिरर। और नेक्स्ट पॉइंट हमने देखा, डिस्कस किया कि image formed by a convex mirror is erect. जो हमारे कॉन्वेक्स मिरर से हमारे इमेज फॉर्म होते हैं वो सीधे होते हैं, वर्चुअल होते हैं और स्मॉलर होते हैं, छोटे होते हैं इन साइज में ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में। और हमने नेक्स्ट पॉइंट क्या डिस्कस किया, और convex lens can form real and inverted image. जो कॉन्वेक्स लेंस होता है वो रियल और इन्वर्टेड इमेज फॉर्म करता है। और देखो आपको कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्केव लेंस और कॉन्वेक्स और कॉन्केव मिरर में आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। हमने और हमने क्या देखा, when the object is placed very close to the lens, जब बहुत क्लोज जाएगा ऑब्जेक्ट कॉन्वेक्स लेंस के तो क्या होगा, the image formed is virtual, erect and magnified. वो मैग्नीफाइड हो जाएगा, सीधा रहेगा और वर्चुअल रहेगा। वर्चुअल क्या था अभी हमने देखा था, जो कि स्क्रीन पर ऑब्टेन नहीं किया जा सके, ठीक है, can not be obtained on a screen is called a virtual image. अब और क्या देखा हमने, when use to see object magnified the क्या होता है हमारा convex lens is called a magnifying glass. उसी को हम क्या कहते हैं, मैग्नीफाइंग ग्लास कहते हैं। ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी चैप्टर में। और हमने एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखा था कि जो हमारा कॉन्केव लेंस है वो फॉर्म इमेज को कैसे फॉर्म करता है, इरेक्ट, वर्चुअल और smaller image than the object, ठीक है। और हमने देखा था रेनबो के बारे में कि white light is composed of seven colours, उसमें सेवन कलर होते हैं, विबग्योर हमने देखा था। और हमने देखा था वो सीडी कॉम्पैक्ट डिस्क का एग्जाम्पल लिया था, बबल्स का एग्जाम्पल लिया था और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स एक्टिविटी करके हमने देखे थे। तो हमने देख लिया था वाइट लाइट में सेवन कलर हमारे उसमें होते हैं, विबग्योर हमने एग्जाम्पल्स देख लिया था और हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखे थे, वो सीडी वाला एंड जो हमने रेनबो देखा था कैसे फॉर्म होता है, सारे एग्जाम्पल्स हम देख लिए थे। अब हम करते हैं एक्सरसाइजेस। पहला हमारा क्वेश्चन क्या है, हमें पहले क्या करना है, हमें फिल इन द ब्लैंक्स करना है। तो उसमें हमारा ए क्वेश्चन क्या है, an image that can not be obtained on a screen is called. अब आप बताओ जो इमेज हमारा स्क्रीन पे ना पाया जा सके उसे हम क्या कहते हैं, can not be obtained on screen, उसे हम कहते हैं वर्चुअल। ओके, अभी हमने ये डिस्कस किया। और सेकंड हमारा क्या क्वेश्चन है, image formed by a convex dash is always virtual and smaller in size. तो कॉन्वेक्स क्या था, कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। Image formed by a convex mirror is always virtual and smaller in size.
सी हमारा क्या क्वेश्चन है, an image formed by a dash, अब किस मिरर के through, dash mirror is always on the same size of that of the object. तो ये हमारा रियल इमेज होता है, यानी कि प्लेन मिरर होता है हमारा, ठीक है, जिसमें हमारा सेम साइज सेम और, अ, साइज भी सेम दिखता है, डिस्टेंस भी देखो, हमारी डिस्टेंस की भी हम बात कर रहे थे कि डिस्टेंस सेम दिखता है, जितना ऑब्जेक्ट मतलब मिरर के सामने ऑब्जेक्ट जितनी दूरी पे रखा रहेगा तो हमें इमेज भी उतनी ही दूरी पे दिखेगी, ठीक है। An image formed by a plane mirror, ठीक है, plane mirror is always of the same size of that object. और उसके बाद फोर्थ हमारा क्वेश्चन क्या है, an image which can be obtained on a screen is called a dash image. अब उसे हम क्या कहते हैं, उसे रियल इमेज कहते हैं। जो ऑब्टेन ना हो उसे हम वर्चुअल कहते हैं, जो ऑब्टेन हो can be obtained on a screen is called a, उसको क्या कहते हैं, रियल इमेज। ओके, नेक्स्ट हमारा क्या है, an image formed by a concave dash can not be obtain on a screen, उसको क्या कहते हैं, concave lens. Okay, an image formed by a concave lens can not be obtained on a screen. हमने फिल इन द ब्लैंक्स कर लिया, अब हम करेंगे ट्रू एंड, हमने फिल इन द ब्लैंक्स कर लिया, अब हम करेंगे true and false. True and false में कौन कौन सा है हमारा, ए हमारा क्वेश्चन है, we can not obtain an enlarged and erect image by a convex mirror. आप भी पॉज करके करने की कोशिश करो क्वेश्चंस को, तो ये हमारा सीधे सीधे फॉल्स है। ओके, नेक्स्ट हम अपना देखते हैं कि देखो एक्सप्लेन तो मैंने कर दिया, इसलिए मैं क्वेश्चन आंसर्स में ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ, जल्दी जल्दी आप लोग को सॉल्व करा दे रही हूँ। A concave lens always form a virtual image, ये ट्रू है कि फॉल्स? बी हमारा ट्रू है कि फॉल्स? जो हमारा कॉन्केव लेंस होता है वो हमारा ऑलवेज वर्चुअल इमेज फॉर्म करता है, बिल्कुल करता है, ये ट्रू है हमारा क्वेश्चन। सी हमारा क्या है, we can obtain a real image enlarge and inverted image by a concave mirror, ये हमारा ट्रू है कि फॉल्स है? ये भी हमारा ट्रू है। ओके, अब फोर्थ हमारा क्या है, a real image can not be obtained on a screen, तो ये हमारा क्या है, डी हमारा क्या है, a real image can not be obtained on a screen, ये तो फॉल्स है, सीधे सीधे हमने इतनी बारी डिस्कस किया था। और नेक्स्ट हमारा क्या क्वेश्चन है कि a concave mirror always form a real image, और concave mirror always form a real image, ये ट्रू है कि फॉल्स है? दिस इज फॉल्स। अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, नेक्स्ट करेंगे मैच द फॉलोइंग। ओके, अब हम ये थर्ड क्वेश्चन देखेंगे, मैच द फॉलोइंग। कॉलम वन को कॉलम सेकंड से हमें मैच करवाना है। इसमें ए है हमारा अ प्लेन मिरर, अ प्लेन मिरर हमारा किससे मैच होगा, फिफ्थ से होगा। इसमें the image is erect and of the same size as the object. Plane mirror हमने इतनी बार डिस्कस किया है कि प्लेन मिरर जो होता है वो सीधा होगा और ऑब्जेक्ट के का सेम साइज का होगा। बी हमारा है अ कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्वेक्स मिरर में हमारा क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा, can form image of object spread over a large area. And C हमारा अ कॉन्वेक्स लेंस क्या हो जाएगा, कॉन्वेक्स लेंस हमारा हो जाएगा फर्स्ट हो जाएगा। फर्स्ट में हमारा क्या है, used as a magnifying glass.
एंड जो हमारा फोर्थ है अ कॉन्केव मिरर हैं फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन तो हमारा बहुत इजी है। State the characteristics of the image formed by a plane mirror. Plane mirror का कैरेक्टर क्या क्या होता है, बहुत इजी क्वेश्चन है, फिर भी मैं बता देती हूँ आपको। प्लेन मिरर जो होता है फॉर्म्स एन इरेक्ट इमेज, पहली बात तो ये सीधा बनाता है, और दूसरी बात कि it forms a virtual image, ये वर्चुअल इमेज बनाता है। Size of the image is same as the object that of the object, जितना ऑब्जेक्ट का साइज होता है सेम साइज दिखता है, हमें डिस्टेंस भी सेम दिखता है। Image is formed at the same distance behind the mirror, behind the mirror भी हमें सेम डिस्टेंस दिखता है। और, और क्या हमें प्लेन मिरर का क्या कैरेक्टर और है हमें, इसका ये भी है image formed the literally inverted image. Example हमने देखा था कि लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट कर देते हैं। एंड फिफ्थ क्वेश्चन अब हम देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है हमारा, अभी ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसमें क्या करना है आपको, फाइंड आउट करना है इंग्लिश के जो भी लेटर्स अल्फ़ाबेट होते हैं हमारे, उनमें कौन सा, या फिर आप अगर किसी और लैंग्वेज में भी जान रहे हो तो इनमें ऐसा कौन कौन सा लेटर है जिसको हम फॉर्म्ड करेंगे in a plane mirror appears exactly like the letters itself, जैसा वो है वैसे ही हमें मिरर में दिखेगा। हमने वो एम्बुलेंस और पुलिस वाला एग्जाम्पल देखा था ना कि कैसे वो उल्टा दिखने लगता है मिरर में। तो इसी वजह से आपको बताना है कि ऐसा कौन कौन सा लेटर होता है जो कि हमें सेम दिखता है मिरर, मतलब जो हम प्लेन मिरर में देखते हैं तो हमें सेम ही दिखता है। तो इसमें देखो मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दे दे रही हूँ, कुछ आप खुद से बताना। इसमें तो एक ए हो जाएगा, एक आई हो जाएगा, एक ओ हो जाएगा, एम हो जाएगा, एच हो जाएगा, टी भी हो जाएगा एंड यू वी डब्ल्यू तीनों हो जाएगा। अगर इसके अलावा आपको कुछ ध्यान आ रहा है तो आप बताइएगा, ओके। अभी तो फ़िलहाल मुझे इतना ही याद आ रहा है। एंड नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is a virtual image. अरे ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। वर्चुअल इमेज क्या है, और आपको एक सिचुएशन भी देना है where a virtual image is formed, जहाँ पे वर्चुअल इमेज फॉर्म हो। अब देखो the image which can not be taken on a screen is called a virtual image. ये तो कम से कम पाँच छः बार आपके इस चैप्टर में रिपीट हो चुका। और when the same object is placed very close to the concave mirror we don't get any image of the white screen placed behind the mirror. ये क्या होता है, इसी को हम वर्चुअल इमेज कहते हैं। Very simple question. And next हमारा क्या है कि आपको क्या करना है, दो डिफरेंस बताना है between a convex and concave lens. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड इसमें थोड़ा सा आपको अपना दिमाग लगाना है। अब देखो जो कॉन्वेक्स लेंस होता है can form both real and virtual image. जो हमारा कॉन्वेक्स लेंस होता है वो रियल और वर्चुअल दोनों इमेज फॉर्म करता है, लेकिन जो हमारा कॉन्केव लेंस होता है वो ऑलवेज वर्चुअल इमेज फॉर्म करता है। ये पहला डिफरेंस हो गया आपका। एंड दूसरा डिफरेंस है जो हमारा कॉन्वेक्स लेंस होता है वो मैग्नीफाइड इमेज को फॉर्म करता है, it can form magnified image. लेकिन जो हमारा कॉन्केव लेंस होता है वो उसका क्या होता है, image is always diminished in size, यानी कि छोटा दिखता है। ठीक है, आपने ये देख लिया। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, give one, give one use each of concave and convex mirror. तो देखो हमने बहुत बारी बताया कॉन्केव का क्या होते हैं, कॉन्केव का हमारे डॉक्टर यूज़ करते हैं, ठीक है, डेंटिस्ट यूज़ करते हैं, किस लिए, हमारे दांत को चेक करने के लिए। और जो कॉन्वेक्स होता है, कॉन्वेक्स मिरर का यूज़ तो हमने देखा ही था, convex mirror is use as side view mirror in vehicle, ताकि छोटी-छोटी हमें पूरा सा मतलब पीछे बहुत सारा अगर ट्रैफिक है या फिर कुछ भी है तो ड्राइवर वो अपने रियर व्यू इमेज में मिरर में देख सके। वो छोटी-छोटी गाड़ियों में दिख जाती है ना, एक ही मतलब वो मिरर होता है, कॉन्वेक्स मिरर होता है, उसमें कितनी सारी गाड़ियाँ दिख जाती हैं, पीछे सड़क भी दिख जाता है, कितनी सारी चीज़ें दिख जाती हैं। और अभी हम नाइन क्वेश्चन देखेंगे, which type of mirror can form a real image. तो कॉन्केव मिरर जो होता है हमारा वो फॉर्म करता है हमारा real image. And ten question है कि which type of lens form always a virtual image. तो टेन में हमारा क्या है, इसमें भी हमारा कॉन्केव लेंस है, concave lens always form a virtual image. ठीक है, अब हम इलेवन क्वेश्चन देखेंगे जिसमें हमें क्या करना है, choose the correct option in the questions. तो a virtual image larger than the object can be produced by a, अब आपको बताना है कॉन्वेक्स लेंस है कि कॉन्वेक्स मिरर है कि कॉन्केव मिरर है कि प्लेन मिरर है। तो इसमें आपका क्या एग्जाम्पल में इलेवेंथ में आपका आंसर क्या हो जाएगा, कॉन्केव मिरर। ओके, और अब नेक्स्ट ट्वेल्व क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, थोड़ा सा देखना है आपको कि आपको ये चैप्टर समझ में आया कि नहीं। चलिए मैं ही सॉल्व करवा देती हूँ। डेविड क्या है, David is observing his image in a plane mirror. अब वो प्लेन मिरर में अपनी इमेज को ऑब्जर्व करता है और क्या ऑब्जर्व करता है कि distance between the mirror and his image is four metre, four metre है। लेकिन अब जब ही moves one metre towards the mirror, जब वो मिरर की साइज मतलब मिरर की तरफ वो एक मीटर चल देता है, then the distance between David and his image will be. अब देखो, अब जब उसने देखा, हालांकि इसका आंसर मैं आपको पहले ही बता दूं, इसका आंसर क्या होगा, नहीं पहले सॉल्व करवाते हैं। डेविड देखता है कि डिस्टेंस क्या होता है मिरर में और उसके इमेज में फोर मीटर का, ठीक है। जब वो एक आगे चला जाता है तो यानी कि तीन होता है, तीन बचता है उससे और मिरर के बीच में दूरी। तो हमने पहले ही बताया था, तो जो बिहाइंड द मतलब मिरर, बिहाइंड द मिरर जो हमारा इमेज बनेगा वो भी उतना ही दूरी पे होगा। तो थ्री हमारा मिरर के सामने and three behind the mirror, three plus three हमारा क्या हो जाएगा, सिक्स मीटर, इसका आंसर हो जाएगा। एंड थर्टीन क्वेश्चन क्या है, थर्टीन और last question of this chapter, इसमें क्या है कि, अ, the rear view mirror of a car is plane mirror, ठीक है।
प्लेन मिरर होता है सपोज, वैसे तो होता है कॉन्वेक्स, लेकिन हम यहाँ पे क्वेश्चन में कंडीशन दी हुई है कि वो प्लेन मिरर होता है। और ड्राइवर क्या करता है, driver is reversing his car, वो पीछे की तरफ ले जाता है at a speed of 2 metre per second. 2 metre per second से वो पीछे की तरफ ले जाता है। अब ड्राइवर क्या देखता है कि in his rear view mirror the image of a truck parked behind his car, the speed at which the image of the truck appear to approach the driver will be, वो क्या होगा कि ड्राइवर को जो दिखेगा, ठीक है। तो देखो 2 के स्पीड से ये रिवर्सिंग कर रहा है एंड 2 से उसे पीछे भी दिखेगा, ठीक है। तो 2 प्लस 2 क्या हो जाएगा इसका आंसर, 4 मीटर पर सेकेंड। हालांकि इसको खुद से आपको सॉल्व करना था लेकिन मैंने सॉल्व करवा दिया। तो अगर आप लोगों को सच में अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करो और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको खूब शेयर करो। और जो मैंने सरप्राइज़ की बात करी है सेकंड पार्ट में उसको देखो और आप लोग लास्ट तक हमारे साथ बने रहो। Thank you for watching.